Hello guys, welcome back to another video. तो गाइस, इस वीडियो में हम लोग एक TEXTILE कंपनी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये जो कंपनी है आप लोगों को 100% प्लस के रिटर्न दे रही है, उसके साथ साथ ये कंपनी डिविडेंड पेइंग भी है। तो मतलब डिविडेंड पेइंग है, इसका मतलब प्रॉफिटेबल तो होगा ही कंपनी। एंड कंपनी की करंट मार्केट प्राइस जो है वो बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रही है। Company is expected to give a good quarterly result in December quarter. तो अगर दिसंबर की क्वार्टर में जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उतना ही अगर प्रॉफिट शो कर देती है तो आप लोग बहुत ही सही गेन एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी। उसके साथ साथ दिसंबर क्वार्टरली की रिजल्ट तो आउट नहीं हुई है, लेकिन शेयर होल्डिंग पैटर्न आउट हो चुकी है और FIIs ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज किया है दिसंबर क्वार्टर में, और वो जो इंक्रीज हुआ है वो पब्लिक से ही माल उठाया गया है। उसके साथ साथ अगर हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की होल्डिंग कैलकुलेट करें तो वो 25% से भी काफ़ी कम निकल के आ रही है इस कंपनी में। तो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट्स कवर करेंगे। First point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trades and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाय करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है। तो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए पहली पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी कैसी है। तो गाइज, यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, SVP Global Textile Limited. Basically ये एक TEXTILE कंपनी है, यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हो। अगर कंपनी के बारे में डिटेल में कुछ जानना है तो डेफिनेटली कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग चेक कर सकते हो। कंपनी बहुत BSE and NSE में लिस्टेड है। मार्केट कैप के बारे में डिस्कस करें तो 819 करोड़ की मार्केट कैप है कंपनी की। स्टॉक की पी 5.4 की है। ROC 4.52%, रिटर्न ऑन इक्विटी 2.5% के आसपास निकल के आ रही है। लास्ट सिक्स मंथ्स के रिटर्न एंड लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ दोनों ही नेगेटिव में है। बुक वैल्यू से सस्ते में मिल रही है आप लोगों को कंपनी, एक साल में 100% प्लस के रिटर्न दे रही है। डिविडेंड यील्ड 0.12% है एंड फेस वैल्यू एक की है। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रही है and company is expected to give good quarter, जिसके बारे में मैं वीडियो की स्टार्टिंग में ही बोल दिया था आप लोगों को। कॉन्स में डिस्कस करें तो लास्ट फाइव ईयर्स की सेल्स ग्रोथ नेगेटिव में है, tax rate seems low, last तीन साल की रिटर्न ऑन इक्विटी सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट के आसपास निकल के आ रही है, जो कि तीन साल के कंपेरिजन में काफ़ी कम है। Company might be capitalizing the interest cost and dividend payout has been low at 1.36% of profits over last three years. तो लास्ट तीन साल की जो डिविडेंड पे आउट है वो काफ़ी कम निकल के आ रही है। Company has high debted days of 160.06 days. Quarterly result के बारे में डिस्कस करें तो देख सकते हो कंपनी प्रॉफिटेबल है, वो तो आप लोगों को मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बता ही दिया था। और जो कंपनी डिविडेंड पे करती है वो तो ऑब्वियसली प्रॉफिटेबल ही होगी।
यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस के रिजल्ट भी आप लोग देख सकते हो। करंट डीटीएम में कंपनी ऑलरेडी डेढ़ सौ करोड़ के आसपास की प्रॉफिट दे रही है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रॉफिट है। तो by the end of 2022 की फाइनेंशियल ईयर की रिजल्ट आप लोग 200 करोड़ प्लस की प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी, क्योंकि इसके साथ दिसंबर क्वार्टरली एंड मार्च 22 की रिजल्ट ऐड होने वाली है। उसके बाद बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो 2361 करोड़ की बोरोइंग है कंपनी के पास और रिजर्व है 1014 करोड़ की, और ये सितंबर की है तो कुछ कह नहीं सकते कि दिसंबर क्वार्टरली में क्या हुआ होगा। उसके बाद अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो यहाँ पे आप लोग नोटिस कर पड़े होंगे कि एफ आई एस जो है वो लगातार बाइंग करने में लगे हुए हैं लास्ट क्वार्टर से, सितंबर क्वार्टर एंड सॉरी लास्ट के लास्ट क्वार्टर से, मतलब सितंबर लास्ट दो क्वार्टर से, सितंबर क्वार्टर एंड दिसंबर क्वार्टर में, दोनों क्वार्टर में एफ आई एस ने बाइंग किया है। प्रमोटर्स में मैं दिखाता हूँ किस किस की होल्डिंग है, देख सकते हो यहाँ पे। और एफ आई एस में अगर देखा जाए तो किसकी होल्डिंग है, point zero point two eight percent, वो यहाँ पे मेंशन नहीं है। पब्लिक में डिस्कस करें तो काफ़ी सारे बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर्स की जो होल्डिंग है वो अराउंड 23.31% के आसपास निकल के आ रही है इस कंपनी में। तो गाइज ये तो हो गया फंडामेंटल एनालिसिस। अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. तो देखो पहले ही बता देता हूँ कि कंपनी को ज़्यादा दिन नहीं हुआ है एनएससी में लिस्टेड हुए हुए। जब से कंपनी एनएससी में लिस्टेड हुए तब से कंपनी गिर ही रही है। तो फॉर दैट रीज़न आप लोगों ने नोटिस किए होंगे कि लास्ट सिक्स मंथ्स की sales sorry last six months की जो रिटर्न है वो माइनस पैंतालीस परसेंट है, जो कि इसीलिए इस इसी स्पेशली फॉर दिस रीज़न मैं आप लोग को बिल्कुल भी नहीं रिकमेंड करना हो फॉर शॉर्ट टर्म ट्रेड्स। और रही बात लॉन्ग टर्म की, तो गाइज अगेन मैं आप लोग को ऐसा मुझे देखो लॉन्ग टर्म में मैं उसी कंपनी में इन्वेस्ट करूँगा जिसका मुझे सब कुछ ठीक लगता है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में कई सारे ऑप्शन है। ऐसा तो नहीं है कि इस कंपनी में अगर इन्वेस्ट ना करूँ तो और कोई ऑप्शन नहीं बचेगा मेरे पास। मार्केट में बहुत सारे ऑप्शन है, तो इसके लिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि कंसिडर करके चल सकते हो फॉर लॉन्ग टर्म। बाकी मैं सच रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। अगर आप लोग की भरोसा है कंपनी के ऊपर, अगर फंडामेंटल्स देख के आप लोग को लग रहा है कि हाँ ये कंपनी हाँ फ्यूचर में बहुत सही रिटर्न बना के दे सकती है, उसके साथ साथ डिविडेंड भी काफ़ी सही प्रोवाइड करा सकती है, कंपनी के पास पोटेंशियल है, then you can definitely go for it. Otherwise मैं I will not recommend it. मैं आप लोगों को बोलूँगा कि एक बार देख लो, अगर आप लोग को ठीक लगे तो बाई करके चल सकते हो। ऐसा नहीं है कि एकदम बेकार कंपनी है, और ऐसा भी नहीं बोल रहा हूँ कि एकदम जाके बाई कर लो, आप लोगों के ऊपर डिपेंड करती है। ये मैं न्यूट्रल पे छोड़ रहा हूँ, ten five out of ten rate कर रहा हूँ कंपनी को। तो गाइस अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि कंपनी में आज क्या हुआ है बेसिकली। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग एनएससी के वेबसाइट पे आ चुके हैं, देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद अगर आज के बारे में डिस्कस करें तो गाइज़ देख सकते हो आज five lakh ten thousand five thirty three quantity में ट्रेड लिया गया है, जिसका वैल्यू लगभग three thirty two lakh rupees के आसपास निकल के आ रही है। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में डिस्कस करें तो लगभग 5000 बाइंग ऑर्डर पेंडिंग है 64.75 की प्राइस पॉइंट पे। डिलीवरी परसेंटेज यहाँ पे देख सकते हो 39.33, मतलब बहुत कम लोग जो है वो इंटरेस्टेड थे इसको बाई करके पोजीशन बनाने के लिए, क्योंकि देखो 5 लाख के आसपास, 5 लाख से भी ज़्यादा क्वांटिटी में ट्रेड लिया गया है और सिर्फ 2 लाख के आसपास डिलीवरी क्वांटिटी निकल के आ रही है। मतलब मेजोरिटी ऑफ द ट्रेड जो है वो इंट्राडे में ही लिया गया है कंपेयर टू डिलीवरी। तो गाइस देखो मतलब स्ट्रेंथ काफ़ी कमज़ोर है, अंदर से खोखला तो नहीं बोल सकते लेकिन मॉडरेट से बिलो एवरेज है, बिलो एवरेज स्ट्रेंथ है कंपनी की। बाकी अभी देखना ही है कि तीसरी पॉइंट पे जाके कि ये जो आप लोग को वॉल्यूम दिख रहा है यहाँ पे 5 लाख के आसपास, क्या इसकी ये एवरेज, ये कंपनी की ये एवरेज वॉल्यूम है, हर रोज़ ऐसे ही आती है, क्या ये एवरेज से कम है या ज़्यादा। उसके साथ साथ हम लोग तीसरी पॉइंट पे ये भी डिस्कस करेंगे कि कहाँ पे आप लोग बाय करके चल सकते हो एंड आप लोग की टारगेट क्या रहने वाली है बेसिकली। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएससी के डेली चार्ट पे। सॉरी फॉर दैट गाइज़, यहाँ पे जैसे कि मैं बोल रहा था ज़्यादा दिन नहीं हुआ है कंपनी को लिस्टेड हुए हुए। यहाँ पे देख सकते हो 14 जुलाई 2021 को लिस्टेड हुआ है, 6 मंथ्स से ज़्यादा ही हुआ है लेकिन एक साल नहीं हुआ है अभी भी कंपनी को। और अगर आज के वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करें तो गाइज़ यहाँ पे आप लोग साफ देख सकते हो आज की जो वॉल्यूम है वो एवरेज के आसपास से निकल के आई है, लेकिन इसकी जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी हद तक वीक है। और अगर आज के बारे में डिस्कस करें, कंपनी लगभग पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास डाउन थी, सिक्सटी फाइव पैंसठ रुपये के आसपास कंपनी अभी ट्रेड कर रही है। इससे भी नीचे गिर सकती है कंपनी। तो मैं आप लोगों को यही बोलूँगा, अगर कोई स्विंग ट्रेड लेना चाहता है तो वेट करो कब ये इस कंपनी की दिसंबर क्वार्टरली की रिजल्ट आउट होगी। अगर दिसंबर क्वार्टरली की रिजल्ट जितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है उतना ही आती है, then you can hop on it and make some profit. Otherwise मैं आप लोग को रिकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि देखो कितना नीचे जाएगी ये किसी को नहीं पता। और अभी तो ऐसा ही हो रहा है, चाहे कोई भी कंपनी है, जोमेटो हो, चाहे कोई भी कंपनी लिस्टेड होने के बाद से कंपनी नीचे ही गिर रही है। तो अभी स्विंग ट्रेड का कोई सीन नहीं बनता है। आ, सिर्फ प्रॉफिट के लिए अगर देखा जाए तो आ, जब क्वार्टरली रिजल्ट आउट होगी तब आप लोग आराम से बाई करके चल सकते हो। और अगर देखो may be I am wrong कि कंपनी अभी जितना करेक्शन होना चाहिए था उतना हो गया है, अभी कंपनी बाउंस दे सकती है, रिवर्सल दिखा सकती है कंपनी। अगर कंपनी अभी रिवर्सल देती है तो आप लोगों के सामने है सभी के सभी टारगेट्स। अगर कंपनी 64.35 के लेवल या तो फिर 55 की या तो फिर 56 के लेवल से बाउंस बैक देती है, बाउंस बैक कंफर्मेशन के बाद आप लोग डेफिनेटली बाई करके चल सकते हो और टारगेट आप लोगों के सामने है। अगर यहाँ से बाई कर रहे हो तो बाउंस बैक कंफर्मेशन के बाद बाई करो, फर्स्ट टारगेट ये, सेकंड ये, थर्ड ये, फोर्थ ये एंड सो ऑन। अगर यहाँ से बाउंस बैक के बाद बाई करो, फर्स्ट ये, सेकंड ये, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स ये रहा आप लोग के टारगेट। दैट्स इट गाइस. अगर आप लोग चाहते हो तो ये सभी के सभी टारगेट्स के एक बार स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो या तो फिर कहीं पे नोट डाउन भी करके रख सकते हो। करंट मार्केट प्राइस जो है उसको मैं इरेज कर रहा हूँ ताकि बाद में कोई भी कंफ्यूजन ना हो रिगार्डिंग द लेवल्स. तो guys that's it for this video. अगले वीडियो में मिलते हैं गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइस अगर आप लोग के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.